नमस्ते, आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है योग दर्शन की व्याख्यानमाला के कार्यक्रम में। आज हम बात करेंगे साधन पाद के सातवें सूत्र की, जिसमें मुख्य रूप से राग नामक जो क्लेश है उसकी, उसके स्वरूप को बताया गया कि राग होता क्या है। तो चलिए सूत्र को देखते हैं, बहुत छोटा सा सूत्र है, सुखानुशयी राग है। इसको तीन हिस्सों में हम बांटते हैं जिससे हम इसको अच्छे आसानी से समझ पाएंगे। सुख, सुख यानी कि आनंद की अवस्था, आनंद की अवस्था अनुशयी, उस आनंद को भोगने के बाद उसको बार-बार भोगने की इच्छा करना ही राग नामक क्लेश कहा गया है। अब सुख क्या है, आनंद क्या है? किसी भी चीज में आपको सुख की अनुभूति हुई, आनंद की अनुभूति हुई, उसको बार-बार फील करना, उसको बार-बार ग्रहण करने की कोशिश करना, उसके प्रति आकर्षित रहना, उसके प्रति ललायित रहना, उसको पुनः प्राप्त करने की इच्छा रखना ही राग नामक क्लेश है। तो सुख क्या है, आनंद क्या है? आपने किसी व्यक्ति ने आपके साथ बहुत अच्छा व्यवहार किया, आपको बड़े रिस्पेक्ट दी, तो आप ऐसा एक्सपेक्ट करेंगे, आपको अच्छा अनुभव हुआ, अच्छी अनुभूति हुई, तो सुख की अनुभूति हुई। आप समझेंगे, सोचेंगे कि बार-बार मेरे साथ ऐसा ही व्यवहार हो और उसी की लालसा आप करते रहेंगे। अच्छा भोजन आपने प्राप्त किया, अच्छे भोजन के प्रति जो आपको मिठास लगी, जो आनंद आया, जो रस की अनुभूति आपको हुई, उसी रस को प्राप्त करने की लालसा रहना और कि ये अच्छा लगा मुझे। किसी व्यक्ति के साथ आप व्यवहार में रहे, यानी कि कोई किसी व्यक्ति, किसी से आप प्रेम करते हैं, जो जिस व्यक्ति से आप प्रेम करते हैं उसकी सारी चीज़ें आपको अच्छी लगती हैं, उसका आपके साथ बैठना, खाना, पीना, रहना आदि सब चीज़ें आपको बहुत अच्छी लगती हैं, क्योंकि वो आपको अप्रिशिएट करता है, आपको प्यार करते हैं। तो जब व्यक्ति एक दूसरे से प्यार करता है तो बार-बार उसी प्यार की चाह उसे रहती है कि मुझे इसी व्यक्ति का साथ चाहिए या मुझे इसी व्यक्ति से प्रेम है और मुझे इसी व्यक्ति की प्राप्ति करनी है, दूसरा व्यक्ति मुझे पसंद नहीं है। वो भी राग कहा गया है। उसी सुख की, उसी अनुभूति को बार-बार महसूस करना। किसी यात्रा में आप गए, कहीं पे आपने ट्रैवल किया, वहाँ पे आपने देखा कि बहुत अच्छा आपको अनुभव हुआ, बहुत आनंद आपने ली, बहुत मौज मस्ती आपने की। उसी मौज मस्ती को बार-बार याद करना, बार-बार उसको प्राप्त करने की इच्छा करना, बार-बार भोजन से मिलने वाले सुख को प्राप्त करना, बार-बार व्यक्ति विशेष से मिलने वाले सुख को प्राप्त करने की लालसा रखना, बार-बार किसी के अच्छे व्यवहार द्वारा मिले गए सुख और आनंद को प्राप्त करने की कोशिश करना, बार बार जो बहुत अच्छा हमें लगा, जिसके माध्यम से, खाने के माध्यम से, रहने के माध्यम से, किसी के व्यवहार के माध्यम से, किसी भी सजीव और निर्जीव चीज़ में हमें कुछ अच्छा लगा और उसी को प्राप्त करने की बार बार कोशिश करना बार बार प्रयास करना बार बार उसका अनुकरण अपने मस्तिष्क में रखना ही राग कहलाता है। इसमें सबसे जो अच्छा एग्जाम्पल है आप है, वो प्रेम से समझ सकते हैं। जब कोई लड़का किसी लड़की से प्रेम करता है या कोई लड़की किसी लड़के से प्रेम करती है तो वह पूरे विश्व में उसको सबसे अच्छा लगता है। अपना प्रेमी एक प्रेमिका को पूरे विश्व में सबसे अच्छा लगता है। एक प्रेमी को अपनी प्रेमिका सबसे अच्छी लगती है, सबसे खूबसूरत लगती है। ये जो अनुभव है, क्योंकि वो उसको पैम्पर करती है, वो उसे पैम्पर करता है, उस, उन दूसरों को, एक दूसरे को उनके जो सुख के एहसास हैं, जो एक दूसरे को पैम्पर करते हैं, जो एक दूसरे को अप्रिशिएट करते हैं, जो एक दूसरे के साथ प्यार के, खुशी के जो लम्हे वो व्यतीत करते हैं, और उसी, वो चाहते हैं कि बार बार इन लम्हों को हम रिवाइज करते रहें और यही व्यक्ति मुझे पसंद है, यही लड़की मुझे पसंद है, या लड़की कहे कि यही लड़का मुझे पसंद है। इस प्रकार की इच्छा और प्रबल इच्छा होना और एक ही व्यक्ति विशेष में आपकी आसक्ति होना या अत्यधिक आसक्ति होना ही राग कहलाता है। वो राग तब बनता है जब उसी के प्रति, उसी भोग को भोगने की इच्छा आपकी बनी रहती है। एक स्वादिष्ट खाना आपने खाया, उसी स्वादिष्ट खाने को बार बार खाने के लिए ललायित रहना, उसी के रस को प्राप्त करने की कोशिश करना, उसमें मग्न रहना, उसी के प्रति अनुरक्त रहना, उसी के प्रति आसक्ति रखना, उसी के प्रति मोह रखना ही आपका राग कहलाता है। इसको मोह भी हम कह सकते हैं। जिस प्रकार से माता पिता का पुत्र के प्रति मोह होता है, प्रेमी का प्रेमिका के प्रेम, प्रेमी का प्रेमिका के प्रति करता है, प्रेमी का प्रेमी के प्रति मोह रखती है। इसी प्रकार <laughs> सॉरी इसी प्रकार जब एक दूसरे के प्रति जो अनुरक्ति होती है, जब व्यक्ति किसी को अत्यधिक चाहता है, उसको चाहने लगता है और उसी चाहत को बार बार वो महसूस करना चाहे बार बार उसको फील करना चाहे, इस आसक्ति को, इस अवस्था को राग कहा गया है, जो कि योग मार्ग में एक तरह की बाधा उत्पन्न करता है, क्योंकि किसी के प्रति भी अत्यधिक आसक्ति करना, चाहे भोजन हो, चाहे व्यक्ति हो, चाहे स्थान हो, चाहे कुछ भी हो, उसके प्रति अत्यधिक आसक्ति हमेशा नुकसान करती है। तो उसके प्रति अत्यधिक आसक्ति के साथ आप इस कहते हैं ना कि एक प्रकार से अंधा हो जाता है व्यक्ति, उसके अलावा किसी कोई चीज़ उसको अच्छी नहीं लगती है। तो ये ठीक उसमें यानी कि जो प्रेम है या जो अच्छा लगना है, उसकी एक पराकाष्ठा है और उसको बार बार उसी को आप रिपीट करना चाहता है, आपका जो मन है, जो मस्तिष्क है, उसी के भाव आपके भीतर पैदा करता रहता है। तो इसको राग नामक द्वेष कहा गया है, जिसकी उत्पत्ति भी अविद्या आदि, अविद्या जो क्लेश है उसके कारण होती है। क्योंकि कोई एक व्यक्ति ही विशेष नहीं होता, एक जगह ही विशेष नहीं होती। प्रेम सबसे किया जा सकता है। माता पिता के प्रति भी प्रेम होता है, दोस्त के प्रति भी प्रेम होता है, समाज के प्रति भी प्रेम होता है, लेकिन प्रेम को एक एक व्यक्ति विशेष तक सीमित कर देना या एक व्यक्ति विशेष में ही पूरी दुनिया को खोजना या एक व्यक्ति विशेष को ही अपनी पूरी दुनिया समझना अविद्या कहलाएगी, क्योंकि उसके अलावा भी आपकी जिम्मेदारियाँ हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं। केवल एक प्रेमी की प्रेमिका के प्रति ज़िम्मेदारी नहीं है, एक प्रेमिका की ही एक प्रेमी के प्रति ज़िम्मेदारी नहीं है। वो किसी का भाई है, वो किसी की बहन है, वो किसी की बेटी है, वो किसी का बेटा है, वो किसी का दोस्त है, वो किसी की वो किसी की दोस्त है। उनकी समाज में पचासों उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पचासों जिम्मेदारियाँ होती हैं। तो उन जिम्मेदारियों के प्रति भी आपकी ज़िम्मेदारी बनती है, उनको पूरा करने की ज़िम्मेदारी बनती है। तो केवल एक पर्टिकुलर एक पार्ट को सीमित कर देना, ये जिस प्रकार से माता पिता की पुत्र में आसक्ति होती है, विशेषकर से छोटे पुत्र में आसक्ति होती है, छोटी पुत्री में जिनकी आसक्ति होती है, उसी को सब कुछ मानना यहाँ पे पार्शलिटी हो जाती है। तो इसलिए और उससे मिलने वाला सुख, उससे मिलने वाला एहसास, वो आपको बार बार उसमें आसक्ति में डुबोता रहता है और वो जो आसक्ति है आपको राग नामक क्लेश की उत्पत्ति आपके भीतर करती है, जो कि आगे आने वाले समय में आपको नुकसान होता है। क्यों? क्योंकि यदि वो व्यक्ति विशेष नहीं रहता है या वो व्यक्ति विशेष आपको छोड़ के चला जाता है, सपोज़ करें एक प्रेमिका किसी प्रेमी को छोड़ के चली जाती है या एक प्रेमी किसी प्रेमिका को छोड़ के चला जाता है, तो जो उसका वियोग होता है, जो उसका दुख होता है, तकलीफ होती है, उसको वो सबसे बड़ी तकलीफ महसूस होती है और उसके दुष्परिणाम आप समाज में देखते ही हैं। या तो उसका बहुत नेगेटिव इफेक्ट होता है दूसरे के प्रति, या वो नेगेटिव इफेक्ट खुद के प्रति व्यक्ति कर लेता है। या तो कोई प्रेमी या प्रेमिका खुद के ऊपर अपना खुद को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करता है, या जिसके कारण वो बात हुई उसको नुकसान पहुँचाने की पुरजोर कोशिश करता है। यानी कि जो बहुत अच्छा लग रहा था फिर उसके प्रति पूरी द्वेष की भावना आ जाती है, क्योंकि आपने अत्यधिक आसक्ति उसके साथ की। यदि आप बैलेंस में रखते अपने आप को तो उससे वियोग का जो दुख और तकलीफ थी वो आपको फील नहीं होती। ठीक इसी प्रकार माता पिता जब पुत्र में या पुत्र अपने माता पिता के प्रति आश्रित रहता है और उनके ना रहने पे उसको बड़ा दुख और पीड़ा का अनुभव होता है, क्योंकि माता पिता के सहारे वो चाह रहा था कि माता पिता मुझे पढ़ाएँगे लिखाएँगे सारे काम करेंगे, लेकिन वो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो पूरी नहीं कर पाए, तो उसको कमी महसूस होती है और बार बार उसका स्मरण होता है कि मेरे माता पिता होते तो ये करते, या माता पिता को लगता है कि मेरे मेरा पुत्र होता या मेरा पुत्र जीवित होता आज तो मेरे बुढ़ापे का सहारा बनता है। तो क्योंकि उसने आसक्ति की, उसने एक्सपेक्टेशन बहुत सारी की, तो अत्यधिक जो एक्सपेक्टेशन होती हैं, एक्सेस में जो एक्सपेक्टेशन होती हैं, अत्यधिक आसक्तियां जो होती हैं, वो किसी व्यक्ति के प्रति हो, किसी भोजन के प्रति हो, किसी स्थान के प्रति हो, किसी किसी भी विशेष, किसी के प्रति भी विशेष लगाव होता है, वो आपको इम्बैलेंस करने का काम करता है। अत्यधिक आसक्ति या फिर अत्यधिक द्वेष, जो आगे हम द्वेष नामक रा, राग को रा, द्वेष नामक क्लेश को जो पढ़ेंगे <clears throat> वो भी यही बताता है कि ना किसी के प्रति अत्यधिक आसक्ति आपकी होनी चाहिए, ना किसी के प्रति अत्यधिक द्वेष आपको करना है। बैलेंस रहना, इक्वलिटी ही योग है। समत्वम योग उच्चते की जो बात गीता कहती है वो यहाँ पे लागू होती है। समता का भाव, प्रेम करें, माता पिता से प्रेम करें, माता पिता पुत्र से प्रेम करें, प्रेमी प्रेमिका से प्रेम करे, प्रेमिका प्रेम प्रेमी से प्रेम करे, लेकिन एक लिमिट में अपने माइंड को सेट करके ये पूरी एक एक व्यक्ति में ही दुनिया ना समझे अपनी, एक व्यक्ति को ही अपना पूरा अधिकार ना दे, अपने जीवन की सारी खुशियां, खुशियों का जो आधार है किसी एक व्यक्ति विशेष को, किसी एक स्थान विशेष को, किसी एक भोजन विशेष को आप ना बनाएं। यदि आपको केवल चावल ही पसंद है और आपको रोटियां मिलती है, केवल रोटियां पसंद है और चावल आपको अच्छा नहीं लगता, तो रोटी न होने की अवस्था में आपको बहुत तकलीफ होगी। यदि चावल आपको पसंद है और चावल नहीं है और उसके जगह रोटी है या कोई फ्रूट है आपके पास और ऑप्शन नहीं है, तो आप बहुत तकलीफ में महसूस करेंगे अपने आप को। इसलिए आपको बैलेंस में रखना है अपने आप को, यानी कि उस व्यक्ति से, उस व्यक्ति विशेष से, उस वस्तु विशेष से वियोग की स्थिति में आप इम्बैलेंस ना हो, आपके, आपका जो व्यवहार है वो आक्रामक ना हो, ना अपने प्रति ना दूसरे के प्रति। यही बैलेंस कहलाता है। तो ये बैलेंस ना होकर के अत्यधिक आसक्ति जब हो जाती है, अत्यधिक आश्रित जब हम किसी व्यक्ति के विशेष के प्रति हो जाते हैं, तो राग होता है और यह राग बहुत घातक होता है। लोग कहते हैं कि द्वेष घातक होता है, मैं कह रहा हूँ राग द्वेष से भी घातक होता है। राग में आप अपने को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं, दूसरे को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं, अत्यधिक अवसाद में आप जा सकते हैं। द्वेष में केवल आप दूसरे को नुकसान पहुंचाने का प्रयास करते हैं, यहाँ तो दोनों तरफ नुकसान है। इसलिए और दूसरा आश्रित आप रहते हैं, द्वेष में तो आश्रित नहीं रहते आप, आप किसी के प्रति आश्रित नहीं है, यहाँ पे आश्रित हो जाते हैं। आप किसी के सुख की बार बार चाह करते हैं, आप पंगु अपने आप को बना लेते हैं। तो मैं ये कहता हूँ कि आप प्रेम करें, सबसे करें, जिससे करना है प्रेम करें, आप दूसरे के ऊपर डिपेंड एक लिमिट तक रहें, ये नहीं कि यही मुझे सब कुछ कराएगा या इसके ऊपर ही आश्रित है। किसी भी व्यक्ति विशेष के जाने के बाद या कोई छोड़ के जा रहा है या वो वो उसका जीवन समाप्त हो रहा है, उन दोनों ही सूरत में जीवन खत्म नहीं होता, जीवन का कभी खात्मा नहीं होता, लेकिन हमें हमारे आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है। माता पिता चले जाते हैं तो अंधेरा छा जाता है, प्रेमी या प्रेमिका छोड़ के चली जाती तो अंधेरा छा जाता है, या कोई स्थान हमारा छूट जाता तो अंधेरा छा जाता है, कोई नौकरी हमारी छूट जाती है तो हमें अंधेरा छा जाता है। ऐसा नहीं है, केवल उसी के ऊपर अपने आप को स्टेबल रखना, उसी के प्रति आसक्ति रखना राग को पैदा करता है और राग हमेशा आपको डिप्रेशन में लेके जाने का काम करता है, अग्रेशन देने का काम करता है। तो यदि आप चाहते हैं कि डिप्रेशन ना हो, अग्रेशन ना हो, तो आप अपनी आसक्ति को कम करिए, बैलेंस में लेके आइए, प्रेम करिए, एक दूसरे को पैम्पर करिए, एक दूसरे का सहयोग करिए और सहयोग की एक सीमा तक आप अपेक्षा करिए।
यदि आप अत्यधिक अपेक्षा करेंगे, अत्यधिक आश्रित रहेंगे, तो आपको निश्चित रूप से जो राग है वो परेशान आपको करेगा और यदि परेशान किया तो आपका जो जीवन है वो इम्बैलेंस हो जाएगा, असंतुलन उसमें आ जाएगा और जैसे ही असंतुलन आएगा आपके व्यवहार में भी असंतुलन दिखेगा, आपके काम में भी असंतुलन दिखेगा। तो ना तो कोई आपका काम सफल होगा, ना आपका व्यवहार किसी के साथ सही रहेगा। इसलिए यदि इस चीज़ को सही रखना है तो राग नामक क्लेश को दूर करना बहुत जरूरी है और राग नामक द्वेष को दूर करने के लिए विद्या रूपी हथियार को आपने सहारा बनाना है। इसलिए इस व्याख्यान को और भी अच्छे से समझने के लिए आप इसको जीवन में इसका लाभ लेने के लिए आप अपने जीवन में इसको आत्मसात करने का प्रयास करें। आप देखें कि कब कब आपने राग किया है, किसी भोजन के प्रति, व्यक्ति के प्रति, स्थान के प्रति कब किया और वो चीज़ नहीं रही या उसका अभाव यदि आपके जीवन में हुआ तो कितना नुकसान आपको हुआ। आपने स्वयं को नुकसान पहुंचाने का प्रयास किया या आपने किसी दूसरे को नुकसान पहुंचाने का काम किया। आपने तनाव की स्थिति उत्पन्न हुई या आप में अग्रेशन की स्थिति उत्पन्न हुई, ये आप विचार करिएगा। इस सूत्र को पढ़ करके, इस सूत्र को सुन करके आप अपने जीवन में विचार करिएगा कि मैंने जब जब राग किया, अत्यधिक आसक्ति किसी के प्रति की, अत्यधिक आश्रित किसी के प्रति रहे और उन्होंने हमें हमारी अपेक्षा पे कोई खरा नहीं उतरा, तो क्या आपकी सिचुएशन हुई। मान लीजिए आप किसी दोस्त के ऊपर आश्रित हैं कि वो मेरी मदद करेगा और उस वो मदद करेगा तो मुझे ये लाभ मिलेगा, और किसी कारण से वो मदद नहीं कर पाता है या वो नहीं रहता या कोई मदद वो मजबूरी में नहीं कर पाता है या वो जानबूझकर आपकी मदद नहीं करता है, उस समय पे आपकी मानसिक स्थिति क्या होती है जरा विचार करिएगा। और यदि वो मानसिक स्थिति आप नहीं चाहते तो आप अपनी आश्रित आश्रित अपने जो आश्रित हैं उस आश्रय को घटा दें, उस आसक्ति को घटा दें, उस डिपेंडेंसी को आप घटा दें, नहीं तो आपका आने वाला जीवन बहुत ही इम्बैलेंस यानी कि असंतुलन भरा होगा, चाहे वो विचारों का हो, चाहे व्यक्ति का हो, चाहे स्थान का हो, चाहे भोजन का हो। बहुत बार आपने देखा होगा, आप सोच रहे हैं कि मैं ये फला काम शुरू करूंगा, बिजनेस शुरू करूंगा और मुझे फला दोस्त से मदद मिल जाएगी या मैं अपने पिताजी से या अपने बड़े भाई से इतने आर्थिक मदद ले लूंगा, और वो ना चाहते हुए ना कर पाए मदद, या वो ना करे, जानबूझ के आपकी मदद ना करे, या जब आपको उस समय पे कोई ज़रूरत पड़े और वो मदद ना करे और आपको बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन हो कि ये मेरी मदद करेगा, तो आपकी स्थिति क्या होती है, आपके संबंध विच्छेद होने का की प्रॉब्लम आ जाती है। या किसी सहारे के समय पे आपको कोई छोड़ के चला जाता है, आपने अत्यधिक उसके ऊपर अपने आप को आश्रित कर रखा है, तो आपकी सिचुएशन क्या होती है। यदि वो सारी सिचुएशन, वो सारी अबनॉर्मल जो लाइफ है वो नहीं चाहते, असंतुलन अपने आप लाइफ में नहीं चाहते, तो आप राग नामक द्वेष को दूर करेंगे। और यदि चाहते हैं कि मैं इम्बैलेंस रहूं और मैं आश्रित रहूं, मैं आसक्ति के साथ रहूं और मैं दूसरों पर डिपेंड रहूं, तो आप करते रहिए फिर राग को, लेकिन आप योग मार्ग में आगे नहीं बढ़ पाएंगे और जीवन में भी आप तरक्की और उन्नति नहीं कर पाएंगे, सफलता भी आप प्राप्त नहीं कर पाएंगे। इसलिए सफल होने के लिए राग नामक द्वेष को समाप्त करना बहुत जरूरी है। ये द्वेष से भी खतरनाक राग है, राग कहा गया है, राग रूपी जो क्लेश है। इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्रार्थना है, आप अपने जीवन के पिछले अनुभवों को उठा के देखें कि कहाँ कहाँ आपने राग किया, कहाँ कहाँ आपने आसक्ति ज़्यादा की और उसका क्या परिणाम रहा, सार्थक रहा या निरर्थक रहा, या आपको परेशान करने वाला था या आपको आनंद देने वाला था। ये निर्णय मैं आपके ऊपर छोड़ते हुए आशा करता हूँ इस सूत्र को आप अपने जीवन में आत्मसात करने का प्रयास करेंगे। और इसके साथ साथ हम आगामी व्याख्यान में द्वेष नामक क्लेश को परिभाषित करेंगे, उसकी व्याख्या आपके सामने करेंगे। तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद। नमस्ते।